हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आज हम देखने वाले हैं refraction and dispersion of light through a prism. ठीक है, इसमें हम कुछ न्यूमेरिकल्स देखेंगे जो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाले हैं। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले हम कुछ फॉर्मूले देख लेते हैं। ठीक है, और उन्हीं फॉर्मूलों पे बेस्ड हम न्यूमेरिकल भी करेंगे। बात समझ में आ रही है? चलिए, जैसे अगर हम बात करें इसमें तो देखिए जैसा कि लिखा है फॉर मिनिमम डेविएशन, अगर मिनिमम डेविएशन का केस है तो कैसे हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ये चीज़ हमें देखना है। ठीक है, तो अगर हम मिनिमम डेविएशन पे बेस्ड क्वेश्चन देखने जा रहे हैं तो इसमें हमें ध्यान देना है कि जो न्यूमेरिकल्स हैं वो न्यूमेरिकल्स इन्हीं फॉर्मूलों पे बेस्ड होंगे। ठीक है, इनके अलावा हम किसी फॉर्मूले का यूज़ नहीं करने वाले हैं, इतना ध्यान रहे। तो चलिए यहाँ पे देखिए क्या लिखा गया है। यहाँ पे बोल रहा है कि देखिए फर्स्ट में ध्यान रखना है आपको ये फॉर्मूला कि अगर मिनिमम डेविएशन का केस है तो उसमें R one plus R two बराबर ए तो होगा। ठीक है, और इसमें एक बात और ध्यान रखनी है कि मिनिमम डेविएशन में क्या होता है कि आर वन और are to ये दोनों बराबर होते हैं आर के, मतलब आर की जो वैल्यू होगी वो ए बाई टू के बराबर आ जाएगी, क्योंकि इसमें आर वन और are to के प्लेस पे जब यहाँ भी आर और यहाँ भी आर रखेंगे और जब जोड़ेंगे तो two R is equals to A आ जाएगा, यानी R equals to A by two आ जाएगी। ठीक है, उसी तरीके से मिनिमम डेविएशन का फॉर्मूला एक होता है आई प्लस ई, मतलब del delta minimum is equals to I plus E minus A. ठीक है, यहाँ पे जो आई होता है वो इंसिडेंट एंगल होता है और ई इमरजेंट एंगल, और ए जो होता है वो होता है प्रिज्म एंगल। ये सभी चीज़ें आपको पता होंगी। ठीक है, तो देखिए अब हम क्या करते हैं कि मिनिमम डेविएशन में देखिए एक बात और ध्यान रखनी होगी हमें कि आई और ई भी आपस में बराबर होते हैं। तो जब यहाँ पे आई ई के प्लेस पे आप I put करेंगे, और आई क्यों पुट कर रहे हैं, क्योंकि हमें आई ही गिवन होगा। ठीक है, ई तो हमें कहीं बाद में मिलता है ना, लेकिन उसके पहले हमें आई ही गिवन होगा। तो अगर ई के प्लेस पे भी I put कर दें तो ये two time I, I plus I यानी two time I minus E ये होगा। ठीक है, अब देखिए इसी के बेस पर हम ये निकाल सकते हैं, आ, क्या निकाल सकते हैं कि I is equals to, देखिए I equals to ए को इधर भेज दीजिए तो delta minimum plus A upon two ये होगा। ठीक है, देखिए इसमें एक स्नेल्स लॉ अपन जब अपन यूज़ करते हैं तो स्नेल्स लॉ में होता क्या है कि n is equals to sine delta minimum plus A upon two upon sine A upon two, ये होता है। तो ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, इसे आप ध्यान रखेंगे। ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, इसे आप ध्यान रखेंगे। और एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है कि इफ़ ए लेस देन या इक्वल्स टू टेन डिग्री, मतलब जब प्रिज्म एंगल या तो 10 डिग्री हो या 10 डिग्री से कम हो, लेकिन 10 डिग्री से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो अगर ये कंडीशन गिवन है तो हम मिनिमम डेविएशन निकालने के लिए ये फॉर्मूला भी यूज़ कर सकते हैं, एन माइनस वन और इंटू ए, और ए क्या है, प्रिज्म एंगल। बात समझ में आ रही है? तो इतने फॉर्मूले पे बेस्ड हम कुछ क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। और क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिखेंगे तो आप ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन हम रीड कर रहे हैं, आप उसे सुनिए, ठीक है। अब इसे हम हटा दे रहे हैं। चलिए अब हम फर्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा क्या दिया गया है हमसे। फर्स्ट क्वेश्चन ये बोल रहा है कि a glass prism has angle 60 degree and minimum deviation angle is 39 degree, what is refractive index of the glass. बोल रहा है कि जो ग्लास है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होगा। इसमें और भी कुछ गिवन है, देखिए गिवन क्या है, दिया है कि sine 49.5 degree is equals to 7.6 लिखा है, जबकि वो 7.6 नहीं है, वहां पे होना चाहिए 0.76। बात समझ में आ रही है? चलिए ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, और क्वेश्चन को हम सॉल्व कैसे करेंगे उसके वे को की भी आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है, कि किस वे में हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं ये भी आपको ध्यान रखना होगा। अब देखिए जैसा कि अपने को डाटा गिवन है, और डाटा क्या गिवन है वो ज़रा एक बार देखिए। देखिए अपने को गिवन क्या है, ये फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन है, और यहाँ पे गिवन है कि a glass prism has angle 60 degree, ठीक है। जो ग्लास प्रिज्म है यानी कि ए, ए की वैल्यू अपने को दे रखा है 60 डिग्री, इतनी बात ठीक है। आगे बोल रहा है कि एंड मिनिमम डेविएशन, यानी कि अपने को दे रखा है डेल्टा मिनिमम, और डेल्टा मिनिमम की वैल्यू दे रखी है 39 डिग्री। अपने को बोल रहा है कि what is refractive index, refractive index क्या होगा ऑफ द ग्लास, ग्लास का, ठीक है, यानी कि हमसे एन की वैल्यू पूछ रहा है, ठीक। तो अब फॉर्मूला कौन सा यूज़ करने वाले हैं यहाँ पे, तो देखिए हमने फॉर्मूला यहाँ पे हमें यूज़ करना है, और वो फॉर्मूला हम यूज़ करेंगे जैसे कि n is equals to, जैसा ये दिया गया है कि sine delta minimum plus A upon two upon sine A by two, ठीक है, ये फॉर्मूला यूज़ करेंगे। तो देखिए यहाँ से हम रखेंगे साइन, अब डेल्टा मिनिमम के प्लेस पे हम रख देंगे 39 डिग्री और प्लस ए, ए के प्लेस पे हम रखेंगे 60 डिग्री अपॉन टू अपॉन में साइन ए बाई टू, यानी कि ए के प्लेस पे 60 बाई टू ये रख देंगे, ठीक है। अब देखिए जब दोनों को हम ऐड करेंगे तो जब दोनों को ऐड करेंगे तो आएगा क्या, तो देखिए ये हम लिखेंगे साइन, यहाँ पे नाइन और सिक्स थ्री कितना होगा नाइन बाई टू, ठीक है, ये आएगा अपॉन में सिक्सटी बाई टू कितना हो जाएगा साइन थर्टी डिग्री। इतनी चीज़ें ठीक है। चलिए अब ज़रा हम इधर से इधर आए और क्वेश्चन को देखें। तो देखिए अगर हम इसको कट करेंगे, इस वाले को कट करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा साइन 49.5 डिग्री, ये आ जाएगा बाई साइन थर्टी डिग्री, ये हो जाएगा। देखिए जैसा कि हमें दिया गया है कि साइन 49.5 डिग्री की जो वैल्यू होती है वो 0.6 होता है, तो हम यहाँ पे रख देंगे 0.6 अपॉन, अब साइन 30 की वैल्यू आप सबको पता है कितना होता है, सॉरी ये 0.76 है, ठीक है, ये अपॉन वन बाई टू, sine thirty की वैल्यू क्या होती है, साइन थर्टी की वैल्यू होती है वन बाई टू, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये चला जाएगा टू ऊपर, तो point seven six into two और यह आ जाएगा टू सिक्स जा ट्वेल्व और टू सेवन जा फोर्टीन और फोर्टीन वन फिफ्टीन, ये आ जाएगा, मतलब ये आ जाएगा वन पॉइंट फाइव टू। तो जो इस क्वेश्चन में जो ग्लास लिया था हमने, उस ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है वन पॉइंट फाइव टू के बराबर। बात समझ में आ रही है? चलिए ये हमारा फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन हो गया। अब हम सेकंड नंबर के क्वेश्चन पे ध्यान देंगे। सेकंड नंबर देखिए क्या दिया गया है। सेकंड नंबर में अगर देखा जाए तो देखिए क्या है, इसमें दो क्वेश्चन है और दोनों को ध्यान से देखिएगा। बोल रहा है फर्स्ट में कि the angle of prism of a thin prism, बोल रहा है कि the angle of prism of a thin prism of refractive index 1.5 is 6 degree. बोल रहा है कि एक प्रिज्म है, ठीक है, उस प्रिज्म का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया गया है यानी एन, वो दिया गया है 1.5 और बोल रहा है कि जो प्रिज्म एंगल दिया गया है वो प्रिज्म एंगल 6 डिग्री दिया गया है। तो हमसे यहाँ पे बोल रहा है कि मिनिमम डेविएशन बताइए, यानी डेल्टा मिनिमम बताइए कितना होगा, ठीक है। अच्छा, हमें ये पता है कि अगर प्रिज्म एंगल 6 डिग्री है, यानी कि 6 डिग्री क्या है, ये 10 से क्या है, कम है। जब 10 डिग्री से कम है तो हम यहाँ पे मिनिमम डेविएशन का जो फॉर्मूला हमारा होता था Minimum deviation is equals to N minus one into ये ये अप्लाई कर देंगे, ठीक है। और जब ये अप्लाई करेंगे तो एन के प्लेस पे 1.5 है माइनस वन इंटू ए और ए के प्लेस पे सिक्स डिग्री ये आ जाएगा। तो देखिए जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो 1.5 में से जब 1 घटाएंगे तो 1.5 में से 1 घटाने पे आएगा कितना, 0.5। तो 0.5 इंटू सिक्स और जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 30 डिग्री के बराबर, सॉरी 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 3 डिग्री के बराबर, और यही हमारा फर्स्ट का आंसर होगा। क्लियर है? कोई डाउट? कोई डाउट नहीं है। चलिए अब हम इसमें नेक्स्ट पार्ट की बात करें, यानी सेकेंड पार्ट की बात करें। देखिए क्या दिया है, दिया है कि in minimum deviation position, position minimum in minimum deviation position a ray of light is incident on an equilateral prism such that angle of incidence is equal to 3/4 the angle of prism। बोल रहा है कि जो इंसिडेंट एंगल है यानी आई, वो जो प्रिज्म एंगल है उसका 3/4 पार्ट है, यानी कि थ्री बाई फोर ये है। तो इसे हम लिख सकते हैं थ्री बाई फोर ए, ये लिख सकते हैं। आगे देखिए क्या बोला है, बोला है कि find the angle of minimum deviation. बोल रहा है कि मिनिमम डेविएशन का जो एंगल है वो हमें बताइए कितना होगा, ठीक है। अब देखिए हमें दिया क्या है, हमें दिया है आई और हमें दिया है प्रिज्म एंगल ए, बस दो ही चीज़ें हमें दे रखी हैं। तो फिर हम क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, अब ये देखिए, देखिए हमने पीछे फॉर्मूला देखा था और वो फॉर्मूला था delta minimum is equals to two I minus A, ऐसा कुछ फॉर्मूला था, बिल्कुल था। अब टू तो ठीक है, अब आई के प्लेस पे हम क्या रखेंगे, तो आई के प्लेस पे रखेंगे थ्री बाई फोर ए, तो हम रखेंगे three by four A minus A, ऐसा रख देंगे। टू टू ज़ा कितना होगा, फोर, ये होगा, ये आ गया आपका three by two A minus A, ऐसा कुछ आएगा। तो देखिए थ्री बाई टू ए यहाँ से आप निकालेंगे तो एलसीएम, मतलब वन हो, सॉरी यहाँ पे अपॉन वन होगा, लेकिन जब एलसीएम लेंगे तो टू आएगा, ठीक है। तो टू वन ज़ा टू, यहाँ पे कर लो टू, तो टू वन ज़ा टू, तो वन का थ्री में करेंगे तो थ्री ए आएगा, माइनस वन टू ज़ा टू, टू का ए में करेंगे तो टू ए, और थ्री ए में से टू ए घटाएंगे, sorry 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 three A में से टू ए घटाएंगे तो ये बनेगा ए बाई टू। मेरी बात समझ में आ रही है? तो जो मिनिमम डेविएशन यानी डेल्टा जो मिनिमम है उस डेल्टा मिनिमम की वैल्यू क्या आ गई है, ए बाई टू के बराबर। बात समझ में आ गई? चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। हाँ चलिए हम थर्ड क्वेश्चन की बात करते हैं। थर्ड क्वेश्चन क्या दे रखा है, बोल रहा है कि minimum deviation angle of a thin prism is 10 degree. ठीक है, ये बोल रहा है कि minimum deviation for a thin prism is 10 degree. तो यहाँ पे एक्चुअल में हमें क्या दे रखा है, डेल्टा मिनिमम। तो डेल्टा मिनिमम की वैल्यू दे रखी है, डेल्टा मिनिमम की वैल्यू ये 10 डिग्री दे रखा है। आगे बोल रहा है कि फाइंड प्रिज्म एंगल, यानी ए हमसे पूछ रहा है, प्रिज्म एंगल पूछ रहा है। बोल रहा है कि prism angle refractive index of prism material is 1.5। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यानी वन, एन की वैल्यू दे रखी है 1.5। ठीक है, हमसे ये पूछ रहा है। अब देखिए हमने देखा था कि जब, अ, यहाँ पे, अ, इसकी बात करें कि यहाँ पे हमें बोल रखा था थीन प्रिज्म, ठीक है, जब थीन प्रिज्म दे रखा था तो यहाँ पे हम जो फॉर्मूला यूज़ करेंगे वो फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं delta minimum is equals to N minus one into A, ये यूज़ करेंगे। डेल्टा मिनिमम की वैल्यू 10 दे रखा है, ठीक है, ये 10 दे रखा है। अब आगे एन की वैल्यू क्या दे रखी है, 1.5 माइनस वन इंटू ए, ये कर देंगे तो 10 इज इक्वल्स टू 1.5 में से घटाएंगे तो 0.5 ए ये बनेगा। ठीक है, तो यहाँ से जब ए की वैल्यू निकालेंगे तो ए की वैल्यू आएगी टेन बाई पॉइंट फाइव। ठीक है, तो ये आ जाएगा, जब इससे इसको डिवाइड करेंगे तो 20 डिग्री के बराबर आ जाएगा। बात समझ में आ रही है, और यही हमारा आंसर होगा। क्लियर है? बिल्कुल। चलिए थोड़ा सा क्वेश्चन को ध्यान रखिएगा कि कब कौन सा क्वेश्चन किस तरीके से यूज़ किया जाएगा, बिल्कुल आपको कंफ्यूजन नहीं होगा किसी भी तरीके का। ठीक है, फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। फिफ्थ नंबर में क्या दिया गया है, बोल रहा है कि refractive indices of a material for violet and red colour are 1.67 and 1.65। If the angle of prism is 8 degree then find the value of angular dispersion. ठीक है, हमसे बात कर रहा है कि एंगुलर डिस्पर्जन की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए अगर हम एंगुलर डिस्पर्जन की बात करें तो एंगुलर डिस्पर्जन होता क्या है, थीटा। ठीक है, हमें कैलकुलेट करना है थीटा। तो चलिए एक बार फॉर्मूला देख लेते हैं एंगुलर डिस्पर्जन में कौन सा फॉर्मूला अपन यूज़ करने वाले हैं। ठीक है, और फिर हम देखेंगे डिस्पर्सिव पावर क्या होता है, इसको भी एक बार डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो ज़रा यहाँ पे देखिए, तो ये दिया गया है एंगुलर डिस्पर्जन, और एंगुलर डिस्पर्जन को हम डिनोट करते हैं थीटा से, ठीक है। और ये होता है डेल्टा वी, यानी कि वॉयलेट कलर का deviation minus delta R red colour का डेविएशन, और ये होता है N V minus N R into A के बराबर, ठीक है। तो ये होता है एंगुलर डिस्पर्जन। अब यहीं पे अगर हम बात करें, अगर हमसे पूछे कि डिस्पर्सिव पावर बताइए कि डिस्पर्सिव पावर का फॉर्मूला क्या होता है, या डिस्पर्सिव पावर के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन अगर आता है तो कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखिए यहाँ पे दिया गया है डिस्पर्सिव पावर, जिसको ओमेगा से डिनोट किया गया है, और इसकी वैल्यू होती है angular dispersion upon mean deviation. क्या होता है? Angular dispersion upon mean deviation. जब आप एंगुलर डिस्पर्जन को यहाँ पे रखेंगे और नीचे मीन डेविएशन को लिखेंगे तो थीटा अपॉन डेल वाई, और इसकी जो वैल्यू आती है वो N V minus N R upon N Y minus one के बराबर होती है, ठीक है। अगर कभी मान लीजिए किसी क्वेश्चन में केवल एन वी और एन आर दिया हो तो एन वाई अगर न दिया हो तो एन वाई हम डायरेक्ट कैलकुलेट करेंगे N V plus N R upon two से, और इसे उठा के हम इस फॉर्मूले में पुट कर देंगे, ठीक है। तो एन वाई के प्लेस पे ये पुट करेंगे और ओमेगा निकल के आ जाएगा। तो ध्यान रखिएगा एंगुलर डिस्पर्जन किसको बोला जाता है, थीटा, और थीटा की वैल्यू आप या तो डेविएशन के फॉर्म में लिखिए या रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के फॉर्म में रखिए। तो अगर हम एंगुलर डिस्पर्जन का फॉर्मूला रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के फॉर्म में रखते हैं तो N V minus N R into A के बराबर होगा, ठीक है। और अगर डिस्पर्सिव पावर की बात करते हैं तो omega equals to N V minus N R upon N Y minus one के बराबर होगा। और आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे सिलेबस में यानी कि हमारे को जो क्वेश्चन आएगा एग्जाम में वो केवल इसी पे बेस्ड होगा, हमें इसका यूज़ नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए अब क्वेश्चन हम जो हमने क्वेश्चन अभी देखा था उसको देखते हैं कि किस तरीके से सॉल्व किया जाएगा। तो देखिए जैसा कि हम क्वेश्चन अभी देखें कि refractive indices of a material for violet and red colour are 1.67 and 1.65, if angle of prism is 8 degree then find the value of angular dispersion। यानी कि देखिए अपने को थीटा के बारे में पूछ रहा है, हमसे बोल रहा है कि थीटा की वैल्यू बताइए क्या होगी। लेकिन हाँ यहाँ पे दिया क्या है, गिवन क्या क्या है उसको देख लेते हैं। हमसे ये बोल रहा है कि एन वी की जो वैल्यू है 1.67 है और यहाँ पे एन आर की जो वैल्यू दे रखी है 1.65 के बराबर दे रखी है। बात समझ में आ रही है अपने को। और एक चीज़ और देख रखा है यहाँ पे प्रिज्म एंगल, प्रिज्म एंगल यानी ए और ए की वैल्यू दे रखी है 8 डिग्री के बराबर। बात समझ में आई। चलिए अब हमें पता है कि थीटा इज इक्वल्स टू होता है N V minus N R into A, ये होता है।
एन वी के प्लेस पे अपन पुट करेंगे 1.67 माइनस एन आर के प्लेस पे 1.65 इंटू ए, ए के प्लेस पे हम 8 डिग्री पुट करेंगे। अब देखिए 1.67 में से 1.65 जब अपन घटाएंगे तो बचेगा यहाँ पे 0.02 इंटू एट, ठीक है, ये बचेगा। और इसे जब सॉल्व करेंगे हम, जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो जो हमारी, आ, हमारा आंसर आएगा वो आएगा यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स डिग्री के बराबर, ठीक है, ये आएगा और यही हमारा आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की, चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया गया है। देखिए बोल रहा है कि for a material refractive indices of red, violet and yellow light are 1.51, comma 1.61, comma 1.59 respectively. Find the dispersive power of material of prism if mean deviation is 5 degree. Find the angular dispersion produced by the material of prism. ठीक है, ये क्वेश्चन अपने को दिया गया है। अब यहाँ पे जो जो डाटा गिवन है उसे हम लिख लेते हैं, ठीक है। और ये हमारा सिक्स नंबर का क्वेश्चन है। तो देखिए ये सिक्स नंबर का है। अब यहाँ पे अपने को दिया क्या है, अपने को दिया है कि जो रेड कलर है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यानी कि एन आर, और एन आर की जो वैल्यू दे रखी है वो दे रखी है 1.51, ये दे रखी है, ठीक है। उसी तरीके से बोल रहा है वॉयलेट कलर का यानी कि एन वी, ये दिया गया 1.61। इसी तरीके से दिया गया है एन वाई, और एन वाई की वैल्यू है 1.59 के बराबर, ठीक है, ये दिया गया है। अपने को और दिया गया है कि जो इसका, अ, मीन डेविएशन है, ठीक है, और मीन डेविएशन जो है इसमें डेल्टा वाई होता है, ठीक है, और डेल्टा वाई की जो वैल्यू दे रखी है वह 5 डिग्री के बराबर दे रखी है। बात समझ में आ रही है। अब देखिए अपने को पूछ रहा है थीटा कि थीटा की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए हमने थीटा का जो फॉर्मूला देखा था उस फॉर्मूले को क्या देखा था कि जो थीटा है वो होता है N V minus N R into A, ये होता है। लेकिन अपने को प्रिज्म एंगल गिवन नहीं है, इसीलिए ये फॉर्मूला यूज नहीं कर सकते। तो फिर क्या करें, तो देखिए एक और फॉर्मूला था omega equals to theta upon delta Y, ऐसा कुछ था, ठीक है। Angular dispersion upon mean deviation, ये डेल्टा वाई जो होता है वो मीन डेविएशन होता है, ठीक है। इसमें एक और फॉर्मूला हमने देखा था कि ओमेगा की वैल्यू होती है N V minus N R, ये होता है अपॉन में एन वाई माइनस वन, ये होता है, ठीक है। तो अपने को देखिए ये पूछा है थीटा, डेल्टा वाई देखिए यहाँ गिवन है, डेल्टा वाई गिवन है, फिर एन we given है, एन आर गिवन है, एन वाई गिवन है, ये सारी डाटा गिवन है। तो यहाँ पे हम इसी फॉर्मूले की हेल्प से ये क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे थीटा अपॉन देखिए डेल्टा वाई की वैल्यू है फाइव डिग्री, डेल्टा वाई ये देखिए फाइव डिग्री दिया है, ठीक है, इज इक्वल्स टू, अब देखिए ये इज इक्वल्स टू क्या लिखेंगे यहाँ पे एन वी, और एन वी की वैल्यू कितनी है वन पॉइंट सिक्स वन ये दे रखा है, माइनस एन आर, और एन आर की वैल्यू देखिए वन पॉइंट फाइव वन दे रखा है, ठीक है, तो हम रखेंगे वन पॉइंट फाइव वन अपॉन में यहाँ पे देखिए दिया गया है एन वाई, और एन वाई की वैल्यू है वन पॉइंट फाइव नाइन, तो यहाँ पे हम रखेंगे one point five nine minus one, ठीक है। अब देखिए जब इसे सॉल्व हम करेंगे तो ये बनेगा ज़ीरो और ये बनेगा वन, मतलब सिक्स में से फाइव वन और वन में से वन तो ये ज़ीरो, ये बन गया अपॉन, जब इसमें से ये घटाएंगे तो पॉइंट फाइव नाइन आएगा, सॉरी पॉइंट फाइव नाइन ये आएगा। बात समझ में आ रही है? तो हम देख रहे हैं कि जो ये है इन दोनों में क्या रिलेशन आ गया है कि theta upon five degree is equals to point one zero upon zero point five nine, ठीक है। जब जीरो पॉइंट नाइन और ये point one zero upon point zero five इसे सॉल्व करेंगे तो ये आएगा ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स नाइन, ये आ जाएगा, ठीक है। यानी कि हम ये देख रहे हैं कि थीटा अपॉन फाइव डिग्री की जो वैल्यू आ गई है वो आ गई है ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स नाइन, ठीक है। तो अब इसे सॉल्व किया जाए, जब इसे सॉल्व करेंगे तो थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो zero point one six nine into five degree, जब ये मल्टीप्लाई करेंगे आपस में तो जो वैल्यू आएगी वो zero point eight four five degree के बराबर आएगी, ठीक है। आप यहाँ पे सॉल्व कर लेना, ठीक, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं है, तो इसे आप देख लेना, ठीक है। तो ये हमारा सिक्स नंबर का क्वेश्चन था और ठीक ठाक क्वेश्चन है। अगर एग्जाम में इसी तरीके से क्वेश्चन आते भी हैं तो आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलिए अब हम सेवेंथ नंबर के क्वेश्चन की बात करें कि सेवेंथ नंबर का क्वेश्चन क्या दिया गया है। तो देखिए सेवेंथ नंबर का जो क्वेश्चन है वो है क्या, सेवेंथ नंबर का क्वेश्चन बोल रहा है कि if a thin prism is immerse in water, बोल रहा है कि इसके बाद then prove that minimum deviation of light produced by prism with respect to air with will become one fourth given. यहाँ पे दिया है refractive index of glass with respect to air is equal to three by two. अच्छा, आप एक बात ध्यान रखना कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है उस रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को अपन एन से भी डिनोट करते हैं और इसे म्यू से भी डिनोट किया जाता है, ठीक है। तो अपने बुक्स वगैरह में कहीं एन है कहीं म्यू है तो आप बिल्कुल घबराइएगा मत, आप एन से भी डिनोट कर सकते हैं और म्यू से भी डिनोट कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए अगर इसमें बोला है कि विल बिकम वन फोर्थ, इसके बाद दिया है refractive index of glass with respect to air is equal to three by two and refractive index of water with respect to air is equal to four by three. बोल रहा है कि where symbols have their usual meaning, ठीक है। चलिए अब इसमें जो जो डाटा गिवन है उन डाटा को देख लेते हैं, ठीक है। अपने को बोला है कि डेविएशन के बारे में बात कर रहा है, ठीक है, यानी कि डेल्टा के बारे में बात कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन के अंदर दो तरीके से दिया गया है। यहाँ पे पहले ये बोल रहा है कि जैसे एक प्रिज्म है, ठीक है, अगर इस प्रिज्म को, और यहाँ पे एक चीज़ और बोला गया है कि ये थीन प्रिज्म है, ठीक है, जब थीन प्रिज्म है तो यहाँ पे अपन फॉर्मूला कौन सा यूज़ करेंगे, delta minimum is equals to N minus one into A, ठीक है, ये प्रिज्म एंगल ए दे रखा है, तो प्रिज्म एंगल ए दे रखा है, इसको भी लेके कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर जब एयर में होता है तो एयर में हम यही फॉर्मूला यूज़ करते हैं, एयर के लिए हम ये फॉर्मूला यूज़ करते हैं, या किसी के लिए भी कर सकते हैं, बस ये है कि जो एन है वो है क्या, ठीक है। तो देखिए पहली बार इसमें केस फर्स्ट की अपन बात करें तो केस फर्स्ट में क्या गिवन है। केस फर्स्ट में हम ये देख रहे हैं कि जो प्रिज्म है वो एयर में है, ठीक है। जब एयर में है तो हम मान लेते हैं कि एयर में जो डेविएशन आएगा वो डेल्टा वन हो जाएगा, ठीक है। ये अब बोल रहा है कि एयर में जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो थ्री बाई टू है, किसका, ग्लास का। तो हम देखेंगे यहाँ पे दिया गया है, आप इसको एन लिख लीजिए, N G A, refractive index of glass with respect to air, ये दे रखा है थ्री बाई टू के बराबर। बात समझ में आ रही है। तो चलिए लगे हाथ यहीं पे डेविएशन निकाल लेते हैं, यानी डेल्टा, डेल्टा वन निकाल लेते हैं। तो del one is equals to यहाँ पे लिखेंगे N G A minus one into prism angle A, ठीक है, is equals to N G A की वैल्यू है यहाँ पे three by two minus one into A करेंगे। जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो देखिए टू वन ज़ा टू, थ्री में से टू घटाएंगे तो वन बचेगा, यानी वन बाई टू ए आ जाएगा। इसे हम फर्स्ट मान लेते हैं। बात समझ में आ रही है। चलिए अब हम इसे वाटर में लेके चलते हैं। तो केस फर्स्ट की, अ, केस सेकंड की अगर बात करें तो अब हम बात करेंगे इन वाटर। जो हमारा ग्लास प्रिज्म है, इस ग्लास प्रिज्म को हम वाटर में लेके जा रहे हैं, तो वाटर में डेविएशन हम डेल्टा टू मान लेते हैं, ठीक है, हम डेल्टा टू मान लेते हैं। अब बात हो रही है कि अगर इसे वाटर के अंदर लेके जाते हैं तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होगा। तो इसे लिखने का तरीका होता है कि किसको लेके जा रहे हैं, तो प्रिज्म को लेके जा रहे हैं। तो जब प्रिज्म को लेके जाते हैं तो किसका निकालना होता है, प्रिज्म का, किसके रिस्पेक्ट में, वाटर के रिस्पेक्ट में। तो इसे ध्यान रखिएगा कि refractive index of glass with respect to water, ये अब हमें चाहिए। और इसका फॉर्मूला अगर आप सबको, अ, अगर पीछे आपने देखा हो, थोड़ा बहुत ध्यान दिया हो, तो इसका होता है N G A upon N W A, यानी कि refractive index of glass with respect to air upon refractive index of water with respect to air, ये हमारा वहाँ पे फॉर्मूला होता है, ठीक है। अब जैसा कि हमने देखा कि जो ग्लास है, ग्लास का तो थ्री बाई टू है, मतलब refractive index of glass with respect to air ये थ्री बाई टू है, लेकिन यहाँ पे refractive index of water with respect to A जो दे रखा है वो फोर बाई थ्री दे रखा है, ठीक है। यहाँ पे वैल्यू अगर हम पुट करें तो एन जी ए के प्लेस पे पुट करेंगे three by two, N W A के प्लेस पे पुट करेंगे फोर बाई थ्री, ठीक है। तो देखिए बीच का बीच में मल्टीप्लाई और नीचे का ऊपर होगा तो लिखेंगे three into three upon two into four, यानी ये आ जाएगा नाइन बाई एट के बराबर। तो जो आया है refractive index, refractive index of glass with respect to water, तो refractive index of glass with respect to water, water आया है ये नाइन बाई एट के बराबर आया है। बात समझ में आ रही है। अब हमें क्या निकालना है, अब हमें डेल्टा टू निकालना है। तो जो डेल्टा टू का फॉर्मूला है वो N G W minus one, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे, यहाँ पे जो आप रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यहाँ देख रहे हैं, हम जिस मीडियम में जाते हैं हम उसी में बात करते हैं, ठीक है। तो हम अगर वाटर के अंदर गए हैं तो हम किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दे रहे, देख रहे थे, ग्लास का। तो refractive index of glass with respect to water minus one, अब इनटू ए प्रिज्म एंगल, ठीक है। तो delta two is equals to आ जाएगा एन जी डब्ल्यू की वैल्यू है nine by eight minus one into A, ये है, ठीक है। अब देखिए एट वन ज़ा एट में नाइन में से एट घटाएंगे तो एट बचेगा, मतलब वन बचेगा। तो डेल्टा टू की जो वैल्यू आई है वन बाई एट ए बनेगा, ठीक है। इसे सेकेंड इक्वेशन मान लेते हैं। अब हमको बताना है delta two by delta one, तो हम कहेंगे second equation upon first equation, ठीक है। Second equation upon first equation रखेंगे तो हम रखेंगे यहाँ delta, delta two, sorry delta two upon delta one, ये रखेंगे। जो डेल्टा टू की वैल्यू है वो कितनी है, डेल्टा टू की वैल्यू है one by eight A upon delta one की जो वैल्यू है वन बाई टू ए के बराबर है, ठीक है। ऐसा ही कुछ है। देखिए ए से ए तो कैंसिल हो गया, बीच का बीच में मल्टीप्लाई और नीचे का ऊपर, तो ये आ जाएगा टू बाई एट के बराबर। डिवाइड करेंगे तो आएगा वन बाई फोर। तो जो डेल्टा टू की वैल्यू आई है वन बाई फोर डेल्टा वन के बराबर आ गई है, क्योंकि यहाँ पे हम मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो delta two is equals to one by four delta one, और ये हमारा आंसर आ गया है, ठीक है। और यही हमसे पूछा भी था, और यही हमसे पूछा भी था, ठीक है।
चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। A ray of light passes through an equilateral glass prism such that the angle of incidence is equal to equal to the angle of emergence. If the angle of emergence is 3 by 4 times the angle of prism, then find first है the angle of deviation, second the refractive index of the glass prism। ठीक है, अपने को एंगल ऑफ डेविएशन यानी कि एंगल ऑफ डेविएशन यानी डेल्टा हमसे पूछ रहा है, और हमसे क्या पूछ रहा है, और हमसे इसमें पूछ रहा है कि refractive index of glass prism क्या होगा। तो देखिए ये क्वेश्चन सिंपल है, इसमें कोई उतना कॉम्प्लिकेटिव नहीं है, बस ये बोल दिया गया है, ध्यान रखिएगा कि ग्लास प्रिज्म जो है वो एक इक्विलेटरल ग्लास प्रिज्म है। जब ये एट नंबर का क्वेश्चन है हमारा, अगर इक्विलेटरल ग्लास प्रिज्म है तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे कि जो ए है, ए की वैल्यू 60 डिग्री होगी। इतनी बात समझ में आ गई। फिर अपने को क्या बोल रहा है कि यहाँ पे आई और ई आपस में बराबर है, ठीक है, आई और ई आपस में बराबर है ये बोल रहा है, ठीक। अब इसके बाद की जो बात है उसमें आगे क्या बोल रहा है कि जो एंगल ऑफ इमरजेंस है, एंगल ऑफ इमरजेंस यानी कि ई जो है वो एंगल ऑफ प्रिज्म का थ्री बाई फोर है, ठीक है। ये बोल रहा है कि एंगल ऑफ प्रिज्म का थ्री बाई फोर टाइम है एंगल ऑफ इमरजेंस, ये क्वेश्चन में बोल रहा है, ठीक है। अब हमसे पूछ रहा है कि एंगल ऑफ डेविएशन यानी डेल्टा बताइए ये क्या होगा। फिर जो बोल रहा है ना कि इसमें जो ग्लास हमने यूज़ किया है उस ग्लास प्रिज्म का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बताइए, ठीक है, यानी कि एन की वैल्यू बताइए क्या होगा, ये हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है। अब समझिएगा, यहाँ पे हमने देखा था कि जो डेविएशन डेल्टा मिनिमम ऐसे ये होता है I plus E minus I plus E minus A, ये होता है, ठीक है। तो अब देखिए अगर यहाँ से बात की जाए तो I equals to E is equals to three by four A होता है, तो यहाँ पे हम रख सकते हैं थ्री बाई फोर इंटू ए, और ए की वैल्यू कितनी है सिक्सटी डिग्री, तो यहाँ पे आप रख दो सिक्सटी डिग्री, तो ये कट करेंगे तो पंद्रह, मतलब चार पंद्रह चौक को साठ और पंद्रह तीन पैंतालीस, तो ये फोर्टी फाइव डिग्री हो गया, ठीक है। यानी ए की वैल्यू, सॉरी आई और ई की वैल्यू, आई और ई की वैल्यू कितनी हो गई फोर्टी फाइव डिग्री। अब डेल्टा मिनिमम में आप फॉर्मूले में आप पुट कर दो, जब हम पुट करेंगे तो देखिए क्या मिलेगा, delta minimum is equals to ये हमारा आ जाएगा यहाँ से आई की वैल्यू कितनी दे रखी है फोर्टी फाइव, डिग्री, ई की वैल्यू भी 45 डिग्री, माइनस ए की वैल्यू कितनी है 60 डिग्री। तो डेल्टा मिनिमम, डेल्टा मिनिमम, अब यहाँ पे आप देखिए 45 45 ये 90 होगा और 90 में से 60 घटाएंगे तो कितना बचेगा 30 डिग्री। तो डेल्टा मिनिमम की वैल्यू कितनी आ गई है 30 डिग्री आ गई है, ठीक है। अब देखिए बात हो रही है, एक तो निकल गया, अब हमसे प्रिज्म की बात कर रहा है, जो प्रिज्म है उस प्रिज्म के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की बात कर रहा है। तो हमने देखा था कि इसका फॉर्मूला होता है n is equals to sine delta minimum plus A upon two upon sine A by two, ये हमारा फॉर्मूला होता था, ठीक है। ये फॉर्मूला होता था n equals to sine delta minimum plus A by two upon sine A by two, ये हमारा फॉर्मूला होता था। अब यहाँ पे वैल्यूज अगर पुट की जाए तो साइन डेल्टा मिनिमम की वैल्यू कितनी है, तो डेल्टा मिनिमम की वैल्यू कितनी दे रखी है यहाँ पे 30 डिग्री, तो यहाँ पे हम रखेंगे 30 डिग्री प्लस ए की वैल्यू दे रखी है 60 डिग्री, तो यहाँ 60 डिग्री बाई टू कर देंगे, अपॉन में साइन ए बाई टू, और ए बाई टू का मतलब कितना कि 60 बाई टू ये रख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जब सॉल्व किया जाएगा तो यहाँ पे देखिए 30 प्लस सिक्सटी नाइन्टी, यानी और 90 बाई टू का मतलब 45, तो साइन 45 डिग्री अपॉन 60 बाई टू का मतलब 30, यानी साइन 30 डिग्री ये आ गया है। 45 की वैल्यू कितनी होती है, साइन 45 की वैल्यू वन बाई रूट टू और साइन 30 की वैल्यू वन बाई टू। तो यहाँ से देखिए आया क्या है, यहाँ से हम देख रहे हैं कि n की वैल्यू जो आ रही है, अब इसे ज़रा इधर लिख दें तो n is equals to यहाँ पे आ रहा है हमारा one by root two upon one by two ये आ रहा है, तो बीच का बीच में मल्टीप्लाई और नीचे का ऊपर हो जाएगा। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि ये आ जाएगा टू इंटू वन अपॉन, यहाँ पे लिखेंगे रूट टू इंटू वन, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लिखा जाएगा, ये आ गया टू अपॉन रूट टू। अब देखिए टू में जब रूट टू से डिवाइड करेंगे तो रूट टू टाइम जाएगा और इसकी जो वैल्यू आएगी, रूट टू की वैल्यू कितनी वन पॉइंट फोर वन फोर होता है, यानी कि जो n की वैल्यू आई है, n की वैल्यू कितनी आ गई वन पॉइंट फोर वन फोर, यानी कि जो प्रिज्म था उस प्रिज्म का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वन पॉइंट फोर वन फोर के बराबर। बात समझ में आ गई? तो ये हमारा आंसर हुआ। चलिए ये एट नंबर का क्वेश्चन था। अब हम नाइन्थ नंबर के क्वेश्चन की बात करते हैं। चलिए ध्यान से समझिएगा इसको भी। हम्म, यहाँ पे क्या बोल रहा है नाइन्थ नंबर में कि if a thin glass prism is immerse in water, Then prove that light produced by it gives minimum deviation angle one by four times of minimum deviation angle of the prism in air. देखिए ये क्वेश्चन हमने किया है, ठीक है, और ये क्वेश्चन अगर हमने किया है तो ये क्वेश्चन सेवेंथ नंबर का है, तो उसी टाइप का ये क्वेश्चन है, आपको क्वेश्चन मिल जाएगा, आप ज़रूर सॉल्व कर लेना, ठीक है। चलिए अब टेंथ नंबर के क्वेश्चन की बात करते हैं। टेंथ नंबर का क्वेश्चन क्या दे रहा है? टेंथ नंबर क्वेश्चन में दो पार्ट हैं। फर्स्ट पार्ट की बात करते हैं। फर्स्ट पार्ट में बोल रहा है कि a prism with 63 degree angle angle has deviation angle 29 degree for yellow light, for for yellow light find incidence angle. बोल रहा है कि इंसिडेंस एंगल क्या होगा, यानी कि आई की वैल्यू पूछ रहा है हमसे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि प्रिज्म एंगल 63 डिग्री है, तो प्रिज्म एंगल 63 डिग्री यानी कि ए की वैल्यू दे रखी है 63 डिग्री, बात समझ में आ रही है। उसके बाद हमसे बोल रहा है कि जो डेविएशन एंगल है यानी कि डेल्टा, वो दे रखा है 29 डिग्री, ठीक, ये भी ठीक है। हमसे क्या पूछ रहा है, हमसे पूछ रहा है आई की वैल्यू क्या होगी, तो आई की वैल्यू यानी कि इंसिडेंस एंगल क्या होगा ये हमसे पूछ रहा है। तो देखिए डेल्टा मिनिमम ये आता है आई प्लस ई, यानी कि इसको लिख सकते हैं टू आई माइनस ए, ठीक है, ये लिख सकते हैं। अब डेल्टा मिनिमम के प्लेस पे हम रखेंगे 29 डिग्री, तो ये 29 degree is equal to two I minus A, और ए की वैल्यू कितनी है 63 डिग्री, ठीक है। अब 63 डिग्री को अपन यहाँ भेजेंगे तो ये बनेगा two I is equal to twenty nine degree plus sixty three degree, ठीक है, ये आपका आ जाएगा 92 डिग्री। जब दोनों को ऐड करेंगे तो, तो यहाँ से आई यानी कि two I is equal to ninety two degree आया है, तो आई की वैल्यू कितनी आ जाएगी 92 डिग्री बाई टू, यानी ये आ जाएगा 46 डिग्री के बराबर, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जो इंसिडेंस एंगल है वो 46 डिग्री के बराबर होगा, ठीक है। चलिए इसमें का ये ए पार्ट था, अब इसके हम बी पार्ट को करते हैं। बी पार्ट देखिए क्या है, इसका बी पार्ट, इसमें समझिएगा। यहाँ पे बोल रहा है बी पार्ट में कि for any material red, violet and yellow colour have refractive indices 1.52, 1.62 and 1.60 respectively, find the colour dispersive power. Dispersive power पूछ रहा है, यानी अपने से पूछ रहा है ओमेगा की वैल्यू, और ओमेगा का फॉर्मूला अपने को पता है कि day theta upon delta y is equals to N V minus N R upon N Y minus one होता है, ठीक है। ये तब यूज़ करते हैं जब डिस्पर्सिव एंगल और मीन डेविएशन दिया हो, ये तब यूज़ करते हैं जब अपने को रिफ्रैक्टिव इंडिसेस दिया हो, ठीक है। अब फॉर्मूला, अब क्वेश्चन में देखिए क्या दिया है। क्वेश्चन में बोल रहा है कि जो रेड कलर है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.52 है, यानी कि एन आर की जो वैल्यू है फाइव टू है और यहाँ पे इसके बाद बोल रहा है वॉयलेट की, यानी कि एन वी की वैल्यू है 1.62 और यहाँ पे इसके बाद एन वाई की जो वैल्यू है 1.60 के बराबर है, ठीक है। तो अब यहाँ से देखिए ओमेगा इज इक्वल्स टू लिखेंगे यहाँ पे एन वी, और एन वी की वैल्यू दे रखी है 1.62 माइनस एन आर की वैल्यू दे रखी है 1.52 अपॉन में एन वाई की जो वैल्यू दे रखी है वो 1.60 माइनस वन ये दे रखी है, ठीक है। अब देखिए जब इसको घटाएंगे तो 2 में से 2 तो ये 0 और 6 में से 5 तो 1 और ये आ जाएगा 0.10 अपॉन में जब इसमें से ये घटाएंगे तो 0.60 बचेगा, ठीक है, ये आएगा। अब देखिए जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा आपका लगभग लगभग 1.66 के बराबर, ठीक है। तो यहाँ पे डिस्पर्सिव एंगल, डिस्पर्सिव पावर जो आएगी वो 0.166 के बराबर आएगी, ठीक है। चलिए अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और ये हमारा दिया क्या गया है ये देखिए, यहाँ पे बात कर रहे हैं इलेवेंथ नंबर के क्वेश्चन की और इलेवेंथ नंबर का क्वेश्चन जो है वो क्या बोल रहा है देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन है कि for flint glass refractive index of violet, yellow and red colour are 1.632, comma 1.620 and 1.613 respectively. Find colour dispersive power for light, uh, for flint glass material. Dispersive power पूछ रहा है। देखिए ये जो ऊपर वाला क्वेश्चन अभी हमें हमने किया है ना, ये वही क्वेश्चन है, ठीक है। फिर भी अपने को देखिए पूछ रहा है ओमेगा की वैल्यू क्या होगी। यहाँ पे अपने को दे रखा है कि एन वी यानी कि वायलेट कलर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.632, यहाँ पे इसके बाद बोल रहा है कि येलो कलर का ये है 1.620 और इसके बाद अपने को बोल रहा है ये रेड कलर का, तो एन आर इसकी जो वैल्यू है 1.613 के बराबर है, ठीक है। और अपने को डिस्पर्सिव पावर ओमेगा पूछ रहा है, तो omega is equals to N V minus N R upon में एन वाई माइनस वन ये आएगा। वैल्यू पुट की जाए तो 1.632 एन वी के प्लेस पे ये पुट कर देंगे, माइनस एन आर के प्लेस पे ये पुट कर देंगे, 1.613 अपॉन में एन वाई के प्लेस पे ये, तो 1.620 माइनस वन। और देखिए जब इसको अपन सॉल्व करेंगे, सॉल्व जब इसको किया जाएगा तो जो इसकी वैल्यू आएगी वो आएगी 0.03 के बराबर, ठीक है, ये आएगा। तो जो डिस्पर्सिव पावर है वो ये आ जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में कुछ और बेहतर क्वेश्चन के साथ, ठीक है। तो थैंक यू।